आईए, सुनिये, देखिये, समझिये, सनातन सत्य, जैसी द्रिष्टी, वैसी स्रिष्टी, द्रिष्टी विज्यान, गुदरत, गुदरती रचना, एवं कुदरत के कानोन से शाश्वस सुख की प्राप्ती, जोद्पुर के परंपुच महात्मा, उपासक, प्रोफेसर, डॉक्टर, सोहन राज तातेड के निर्देशन में, सनातन सत्य, जैसी द्रिष्टी, वैसी स्रिष्टी, द्रिष्टी विज्यान, पाहियो और बैनों, मात्री सर्ति को नमन, आज का हमारा बहुत सुन्दर विशे, तेजस शरीर प्रोसेसिंग फ्रेक्टरी, देखिए, हमारे गरंतों में पांस तरीके के शरीर बताए गए हैं, ओधारिक सरीर, वैक्रिय सरीर, आरक सरीर, तेजस शरीर और कार्मन सरीर, क्योंकि शरीर से जुड़ी हुई विवस्ता है, तो थोड़ा थोड़ा हम इसको समझ लेते हैं, सबसे पहले ओधारिक शरीर, जो ये मेरा स्तूल सरीर आपको दिखाई दे रहा है, ये हार्ड, मास, अस्ती, मज्जा, और जो है वो, खून, और मास, और अस्ती, मज्जा, व ओधारिक शरीर है, और ये ओधारिक शरीर जो है, वह बहुत ही दुरगंद वाला है, वो ओधारिक शरीर है, लेकिन इस ओधारिक शरीर की एक बड़ी विशेस्ता ही है, कि प्रभू जो इसके अंदर बिराजमान है, वह अत्यंत विक्षित प्रभू है, और ये ओधारिक श शरीर में ही डैवलप्ट इंद्रिया, डैवलप्ट बुद्धी, डैवलप्ट मन, डैवलप्ट चित, डैवलप्ट एहंकार और डैवलप्ट आत्मा होती है। इसी कारण से ये दुनिया का सरोस्ष्ट उत्तम सरीर है ओधारिक सरीर। जब कभी भी आप मुक्ति को जाएंगे तो इस ओधारिक शरीर के माद्यम से जाएंगे। इस ओधारिक शरीर के लिए का गया है शरीर माद्यम खलू दर्म साधनम। यह शरीर धर्म की साधना करने में सायक होता है। मन वचन काया की जितनी शुप प्रवर्तियां जो की धर्म कहलाती है वह शरीर के द्वरा ही की जा सकती है। और इस शरीर को ये भी का गया है कि शरीर व्यादी मंदिरं ये शरीर व्यादी का मंदिर है व्यादियों से भरा हुआ है आदी व्यादी उपादी से भरा हुआ शरीर है आदी का मतलब होता है कि हमारी मानसिक दूईदाएं जितनी भी मानसिक टेंशन हैं समश्या हैं वह सारी आदी कहलाता है व्यादी का मतलब हमारी शारिरिक जो जितने भी बिमारियां हैं जिसको की हम साइको सॉमेटिक डिजीज भी कहते हैं वो सब व्यादी कहलाती है वो इस स्तूल सरीर से जुड़ी होती है और अज उपादी जो होती है वो इमोशनल कॉंशन्ट होता है वो हमारे emotions यानि हमारी भावना क्रोव दैंकार माया लोब से जुड़ा हुआ होता है वो emotional होती है इसलिए उनको आदी व्यादी और उपादी बोला जाता है और इन सबसे परे जो है हम समादी को जा सकते हैं अगर आदी व्यादी उपादी से आप परे जाना चाहते हो इन से चुटकारा पाना चाहते हो तो आप समादी को प्राप्त हो इसलिए समादी को जितने भी दुनिया में धर्म दर्शन है उन सब में उतकरष्ट अवस्ता का ही गई है अगर हम योग की बात करें तो अस्टांग योग में जो आठ अंग बताये गए है जो की आसन प्रणायाम जो की बताया गया है यम नियम आसन प्रणायाम प्रत्याहार दारना ध्यान और समादी ये जो है वो उच्छ अवस्ता समादी की है और जैन दर्शन में जो भगवान ने तब के बारा भेद बताये है उसमें भी जो है वो अंतिम जो बताया गया है वो स्वाध्याय और ध्यान की अवस्ता यानि समादी की अवस्ता को बताया गया है तो आदी व्यादी उपाजी से उबरने के लिए समाधी की अवस्ता होती है तो ये सब ओधारिक शरीर का रुएक्रिय शरीर होता है ये देवताओं के और जो हमारी जितने भी नार की जीव होते हैं उनके होता है ये मौम की तरह होता है मौम जैसे फट जाता और फटा का टाइब बोलता है वैसे ही ओधारिक शरीर वाले जब मृत्यू को प्राप्त हो जाते है तो बंब की तरह फूर जाते हैं वो सरीर समाप्त हो जाता है और मौम का जो शरीर होता है उनके जो है वो हमारा हाड मास का ये पुतला है वैसा दर्द नहीं होता है उसके अंदर तो मॉम को जो है वो किसी चीज से छेदा जाता है बेदा जाता है तो इसलिए वो नर्के जो नेरी होते हैं एक दूसरे को नौसते हैं जो आपस के अंदर जिनके करम बने हुए होते हैं और जैसे हमारे तो कौन आता है वह उसकी उनके कौन नहीं होता है क्योंकि यह वेकरिय शरीर होता है और वेकरिय सरीर के अंदर चोटा, बड़ा रूप जो है वो अलग-लग सरीर का किया जा सकता वोधारिक सरीर वाला नहीं कर सकता इसलिए जो देवता जो रिद्धी सिद्धी वाले होते हैं वो कभी सरीर को छोटा कर लेते हैं कई ताड की तरह बढ़ा कर लेते हैं तो वो सारा जो है वो हमारा नारकी है और दूसरे देवगती वाले कर पाते हैं नारकी जो एक से साथ तक होती है उसमें जनम कैसे होता है कि जहां वैक्ति को निक्रिष्ट करम भोगने होते हैं पाप के करम भोगने होते हैं आपने सुराई देखी होगी सुराई का जो मुँ होता है बहुत छोटा होता है और उसमें बाले टाइप लगे होते हैं तो वो जीव जो है उसमें से निकलता और बाले सारे चुपते हैं जब नारकी का जीव जनम लेता है और वो जनम लेते युवा बन जाता है उसी तरीके से जो देवगती वाले होते हैं शुबगती होती है तो वहाँ पर सोने के बैट सोते हैं शैया होती है तो वो जीव उस सै कि आप ता leven होता है और उह तुरंट ठीस इकी साल का युखा बन जाता है तो इसिलिए ओधारि वैक्री आःरकіч है अआरकश शडिए जो है पुछला टाइप एक हाध का मंतरित पुछला होता है जो कि रिधी सिद्धी वाले जो देव होते हैं साथ में ऐ GISTभ違 वाले मनुष होते हैं वो उतकरष राधना वाले होते हैं रिदी सिध्धी वाले होते हैं उनको कोई भी शावक प्रश्ण करता है उनको उत्तर whats not आता है तो वो अपने गुरू के पास में शिमंदर स्वामी के पास में या किसी तीर्तंकर के पास में वो उसका पुतला बना करके बेशते हैं और पलक जबता ही वो जबाब लेकर के आजाता है कि वो रिद्धी सिद्धी मंत्रित पुतला होता है तो ये जो है कि वर उन्हीं मुनियों के होता है जो कि उच साधना वाले होते हैं और रिद्धी उस्वाले होते हैं उनको ही प्राप्त होता है तो वहादारिक शरीर वैकरिय सरीर अरक शरीर अब तेज़स शरीर जो आज आज कामरा विश्य है वह तेज़स शरीर जो है वह बहुत तरह के काम करता है इसलिए विश्व की सबसे बड़ी फैक्टरी है ये तेज़ेश शरीर कहलाता है तेज़ेश शरीर अस्ट स्पर्श्वी वाला होता है इसलिए तेज़ेश शरीर के फोटो कीच लिए जाते है हमारा आभा मंडल है वह भी तेजे सरीज से जुड़ा हुआ होता है और उससे आबा मंडल के करलियन फोटोग्राफी वगरा से फोटोगीचे जाते हैं तो वो फोटोगीचने से हमको मालूम पड़ जाता है कि कोई बिमारी है या कोई चीज है वह हमारे भीतर लौतरित होने वाली है सारी चार शव मेने पहले उस व्रक्टी को इंडीकेशन्स मिल जाते हैं और वो इंडीकेशन्स को कोलोग करता या नी करता वो दूसरी बात है बाकी तेज़ शरीर के निरपो जाता है और तेजस शरीर के अंदर रूपांतरन होता है हमारा जो जो हमारा अचेतर मन है यानि कार्मन शरीर से निकलने वाले जितने भी जो हैं हमारे वाइबरेशन्स होते हैं जो कलरलेस होते हैं और वो आकर के तेजस शरीर से टच होकर के भाव बनते हैं वाइबरेशन के रूप के अंदर तब उसको कलर्ड लेशिया मिलती है और वही भाव बनाते हैं शुब और अशुब भाव जो हमारी तेजो पद्म शुक्ल लेशिया होती है तेजो लेशिया चमकता हुआ पिंग कलर का कलर्ड होता है वो शान्ती प्रदान कर और पद्म लेश्या होती है वो चमकता हुआ जो है वो पीले रंका होता है वो तेजो लेश्या होती है और वो जो है वो तेजो लेश्या जो है वो जो है आनंद की जो है नुभूती कराती है शुक्ल लेश्या चमकता हुआ जो ट्यूब लाइट का एकदम बाइट कलर होता है वो purity की अवस्ता होती है वो शुक्ल ध्यान की अवस्ता होती है वो निर्विचारती की अवस्ता होती है वो निरालंबन की अवस्ता होती है और वो ऐसे ही मुनियों को या देवताओं को आती है जो जल्दी मुक्ती जाने वाले होते हैं वो समाधी की अवस्ता होती है वो सारा जो है वह हमारी जो है वो शुकल लेशिया कहलाती है और ये तो हमारे शुब भावों का कनवर्शन जो की हमारे बीतर से अचेतन मन से आ रहा है कार्मन सरीर से आ रहा है उसका कनवर्शन जो है तेज़स शरीर में या अचेतन मन के अंदर होता है और उसी तरह से अशुब बाव अगर भीतर से आ रहे हैं तो करशन नील कापोद लेश्या का कलर मिलता है करशन मतलब गेरा काला कलर ब्लंट है और नील लेश्या का नीला कलर होता है जो गेहरा काला कलर होता है वो इंसा की लेशाएं होती है वो जो है आरंब समारंब की लेशाएं होती है माह आरंब माह समारंब माह इंसा की लेशाएं होती है और बहुत की खराब लेशाएं होती है इंसा कराने वाली होती है और जो नील लेशाएं होती है वो जितना भी तरह जूट, माब, तोल और जाली कागज, जाली चीज और जितना धोका धड़ी है वो सारा जो है नील लेशिया से होता है और जितना नेगरिटिव थौर्ट्स का कारिकरम होता है नकारात्म सोच का होता है वो सारा कारे जो है वो हमारी जो है कापोत लेशिया क माध्यम से होता है तो ऐसे जो भाव होते हैं वो वाइबरेशन जो है वो हमारे इस तेज़े शरीर में आते हैं और तेज़े शरीर से जुड़ी हुई जो हमारी endocrine glands होती है जो की चेतन मन के अंडर काम करती है वो चित्र के अंदर काम करती है तो वो जो है जब इसके अंदर आती है तो वो उसको change कर देती है endocrine glands है duct less होती है तो वो इन vibrations को आर्मोस के अंदर liquid के अंदर change कर देती है और वो आर्मोस जो है चेंज किया हुआ लिकूिड होता है तो वह जब हमारे पूरे जो है जो कहना चीह चेतन मन की साहिता से हमारी इंदरियों के अंदर या हमारे करमें दिर्या हाथ पाव है उसको जब टच करते हैं उसके अंदर जो चले जाते हैं तो फिर वो working stage बन जाती है शुब होता है तो शुब कारी होता है जैसे कि हम दान करने लग जाते हैं मन वचन का है कि शुब किरिया के ते समाई करते हैं स्वाध्याय करते हैं अंसर मनोदरी बिक्साचरी रिस्पर्ट्यार का अकले शित्यादी जो है बारा तरह के तब के बेड़ है वो हम करने लग जाते हैं तो वो सारा जो हमारा होता है ने करमिंद्रियों के जरिये से जो है उने लग जाता है तो इस तरीके से हमारी जो तेज़ेशड़ीर है एक पूरा process house है और इतना बड़ी factory है विश्चु की कोई factory नहीं होगी तेजस शरीर कई तरह के काम करते हैं कई मुनी ऐसे होते हैं जो अवधान वगरा किया करते हैं तो वो क्या है कोई विक्ति उनको प्रश्ण करके और 20-30 संकों की अंकों की संक्या का अवधान का जो है मोकी ग्रूप से बताते हो बेना किसी लिखे हुए वो जो है तेज़े शरीर के जरीये उनको याद कर लेते हैं और जब उनको वापस बुलाए जाता है तो तीस अंकों की संक्या को उसी ओर्डर के अंदर वो वापस सुना देते हैं ऐसे अवधानदारी जो है हमारे मुनी हुआ करते थे वो सारा तेज़ेश शरीर पे वर्क करते हैं यानि जब कोई भी सादक जो है शरीर को फैक्टरी बनाता है और फिर मुक्तिकी और जाता है तो उसमें तेज़ेश शरीर का बहुत बड़ा रोल है तेज़ेश शरीर जो है इस तूल सरीर तो दिखाई देता है तेज़े शरीर भीतर होता है वो दिखाई नहीं देता है तेज़े शरीर के और भी बहुत से काम है अब हम आपको यह बताना चाहते हैं कि तेज़े शरीर के अंदर प्रोसेसिंग किस तरीके से होती है तो हम आपको बताना चाहते हैं तेज़े शरीर से जुड़ा हुआ अंतह करन तेज़े शरी को अंतर करन भी का जाता है उसका नाम है मन बुद्धी चित और एंकार मन ये चारों प्रोसेस इंफ्रेक्टि हमने तेज़े शरी को जो चार्ज करने की कर्मों के बाव डालने की प्रकिलिया बताई वो इन जो है चारों से जुड़ी होती तो मन क्या करता है कि सबसे पहले पैमपलेट निकालता है मन को जो कोई भी चीज बताई जाती है वो पैमपलेट निकालता है पैमपलेट कारती है हुआ कि जब कभी भी हमारे चुनाव होते हैं देश में तो बहुत से कैंडिडेट होते हैं वो अपने अपने बैलेट पेपर वगरा वो जो है करें के पैंप्लेट है हमारे मन के पास वे आगे तो उन पैंप्लेट को जो है वह जो है निकालने का काम जो है वो हमारा यहां पर जो है उस तेजे शरीर ने किया है यानि कि मन है वो पैंप्लेट से इखाता है फिर हम उसके आगे चले तो गुद्धी गुद्धी जब उन पै माई मिनिस्टर का काम करती है, बուद्धी उन पैमपलेट्स जो मन में बनाया है, उन पैमपलेट्स को देकर के वो नाचने लग जाती कौून सा मैं इसको अप्रूल करूँ यह करूँ वो कुछ मिलने तो नहीं छेने पाड़ती है लेकिन वो नाचती ज़रूर है तो वो उन पैम्पलेट्स को चित को दे देती है तो चित क्या है एक CCTV कैमरे की तरह है वो विजुलाइज करता है जो जो पैम्पलेट्स आए उनके फोटो कीच लेता है वो हमारा जो है वो कहना चाहिए कि वो हमारे फोटो कीच लेता है और ये काम करता है चित फोटो करता है तो चित भी template, photo कीच करके और anchor को देता है अब anchor ओन चार, पहाँ जो फोटो के उपर जिसके उपर अस्ताक्षर कर देता है, वो नियम बन बन जाता है, वो कानून बन जाता है, और वो सबके लिए पालने के लिए लाइक बन जाता है, क्योंकि एहनकार जो है एक राश्टपती की उत्मा दिये हैं तो उसके पारित करने से ही कोई भी हमारा राज्य सबा का या जो है संसत का जो नियम बनता है तो अब देखिए ये सारा जो है इतना घटित हो गया इस घटित के बल बूते पर हुआ सब तेज़ेश शरीर के बल बूते पर हुआ तो तेज़ेश शरीर को हम बहुत उप्योगी मानते हुए और इसको कई मल्टी जो है वर्क वाला जो है हमने इसको माना तो तेज़ेश शरीर एक फैक्टरी है जो कई तरह के काम करती रहती है भाव निर्मान का काम करती है और एक काम मारा तेज़े सरी और करता है कि कोई भी मैस महरेजम का कहिए या ये लोग जो अपने छाती के उपर 30, 30, 40, 40, 50, 50 टन के ट्रक है वो चला लेते हैं तो वो जो है स्वास को रोक करके और उसके साथ साथ में तेज़े सरीर से शक्ती प्राप्त करके और ऐसे कारी कर लेते हैं वो तो वो सारा चीज जो है तेज़े सरीर का काम होता है तेज़े सरीर कितने कितने डारेक्शन के दर काम करता है वो हम पूरा बता है तो भावों का निर्मान करता है वो अवधान कराने वाला हो जाता है और वो आप कोई भी आज से छोटे बच्चे हो दो तीन साल के पचास साल सो साल पुराने चीज जो है अवच्छतन में में फिट कर दी जाती है तो वो चीज साफ सुत्री आज ही दिखाई देती है यह चीज तो मैंने आज ही तियार की जब कि वो पचास साल पुराने होती है तो यह भी जो है हमारे तेजस सरीर का एक काम है कि वो सब तरह के जो है अनुबवों को समेट लेता है और बता देता है तो हमारे इस सरीर के अंदर पांच जो हमारे शरीर है उन पांच में से तीन तेजस तीन सरीर मिनिमम आफशिक रूप से रहते हैं और जैसे कि हमारा देखिए जब हम इस ओधारिक शरीर को छोड़ते हैं तो ओधारिक शरीर होता है और दूसरा तेजस शरीर होता है ये और आत्मा होती है ये तीनों साथ रह करके दूसरे सरीर को जो ये जाता है तो इस तरीके से तेज़श शरीर के अंदर जितना भी तेज़श का काम है प्रकाश का काम है ये सहरा जो है तेज़श शरीर करता है तो इसलिए जो भाई और मैंनों हम कहना चाहते हैं कि तेज़ शरीर ग्यान की वद्धी में भी इसका पुरा उप्योग होता है तो तेज़ शरीर से हमें पूरा ग्यान लेते रहना चाहिए तो हमने इन सारी बातों को तेज़ शरीर के साथ जोड़ करके देखा तो तेज़ शरीर हमारे जीवन का कितना महत पूर्ण शरीर है क्योंकि भगवान से भी मिलता है और वो रियल पुर्शाट भी करवाता है तो वो कितना कहना चाहिए कि वो हितैशी होगा हमारे जीवन का हितैशी शरीर है वो तेज़ शरीर है तो तेज़ेश शरीर के लिए ये भी कहा गया है कि लियूमनियस बोडी लियूमनियस बोडी को जो है वो जानना बहुत जरूरी होता है क्योंकि लियूमनियस बोडी के मालूम से ही हमको जो है समाने व्यक्ति को अपनी जो कहना चीए कि अपने आयूश्य करम है उसका भी हमको जानकरी मिल जाती है तो आते हैं भाही और मैंनों हमें इस तेज़ेश शरीर को बहुत देराई से अध्यन करना चाहिए यह पूरा रिसर्च का विशह है क्योंकि यहां पर भाव जिर्मान होते हैं यहां आद्टों का जिर्मान होता है तो अब हम आपको यह बताना चाहते हैं कि तेज़ेश शरीर जो है वह इतना उप्योगी होने के बावजूद भी जो है वह अपने इस तर पर कोई काम करता है या नहीं करता है यह हमको जाँच परताल करनी है और शान्ती को प्राक्त करना है तो जैसा हमने बताया कि तेज़ेश शरीर जो है वह बहुत कुछ जो है काम अपने आप करने पड़ते हैं तो वह सारे वह भी जाते हैं तो तेज़ेश शरीर के माद्यम से हम यह समझने का कोशिश करें कि तेज़ेश शरीर अंतराल गती के अंदर हमेशा साथ रहता है और पूरी पॉर्सेसिक फैक्टरी जो अभी हमने वो बताई कि मन गुद्धी चित और हैंकार यह रहता है जो गुद्धी होती है वो देखिए तेजश शरी बीतर का जगत है वो प्रग्या का जगत है यह भी समझना जरूरी है कि जो हमारा भार का वैवार का जगत है वो अग नाशवान भी होती है अवस्ता आई और अवस्ता चली गई यह सारा उसे होता है लेकिन हमारा जो तेजश शरीर है वो जो सारा कारे करता है वो जो है इन सब चीजों से जो है वो अवस्ताओं से परे भी काम करता है तो तेजश शरीर को हमें बहुत अच्छी तरह से समझना है सोचना है किस तरीके से तेज़ शरीर का जो है रोल रहता हमारे सरीर पे तो हम अभी जो तेज़ शरीर की बात बता रहे थे कि तेज़ शरीर जो है हमारे इस सरीर के अंदर कितना एक मैट तो कौन जो है शरीर है तो अब हम देखिए करलियन फोटोग्राफी जितनी होती है वो तेज़े शरीर के अंदर से जो फोटोग्राप्स करके और उस फोटोग्राफी के माध्यम से डेरिवेशन्स निकाल करके हम पता कर लेते हैं इस वक्ति का आबा मंडल क्या है और कितना बड़ा इस वक्ति के अंदर कोई क्या क्या विशेस्ता हैं क्या गुन हैं वो फोटो मंदल बना करके उसके यो है टेमपरामेंट का भी हम ध्यान कर सकتे हैं तो इस त्तरीके से तेजेश शरीर की हम बाद कर अगरं तो एक लम भी संकला है जैसे कि हमारे शरीर के अंदर जो यकरत होता है वो पांसो तरह के काम करता है तो तेज़े शरी भी कम काम नहीं करता है और ये सारा जो एक्टिव करने का काम होता है तेज़े शरी का होता है क्योंकि जो मूल आत्मा होती है उसकी मात्र प्रजेंस होती है और प्रजेंस से ही सारा काम होता है वो है तो सब कुछ है वो नहीं है तो कुछ भी नहीं है आत्मा की प्रजेंस का भी क्योंकि तेज़ शरीर उसका सहोगी है तो आत्मा की प्रजेंस कैसे होती है वह भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने संक्या के अंदर एक लिखा अब उस एक के बैक साइड के अंदर जीरो जीरो में जोडता हूं पहला जीरो जो है धन दौलत का है दूसरा जीरो है वो मकान का है तीसरा है वो हमारी जो है वो दुकान का है चोहता फैक्टरी का है तो इस तरीके से हमने देखा कि जब आत्मा रूपी एक के पीछे जीरो रहती है साथ नौक बढ़ने के साथ में परन्ถु अब हमने उस एक को काळर झाट दिया एक घ्क उता दिया तो जित्ते okay ही और बने हुए है मैं आपसे प्रतुप्र अब की जो है वरिष्टा कहिए उप्योगिता कहिए उन सब का जो है वो अच्छी है बुरी उन सब का जो है वो हता है आत्मा की हाजरी से होता है और आत्मा की हाजरी को परफेक्ट रूप से पस्तूत करने वाला मनुश्य ही होता है क्योंकि मनुश्य जो है हर चीज के अंदर अपना development रखता है और मनुश्री मुप्ती को प्रावत होता है तो उसको सब चीज की जानकरी होती है लेकिन बहुत से लोग होता है वो जानकरी तो है परिशम नहीं करना चाहते है उसको explore नहीं करना चाहते है तो explore नहीं होकर नैसे वो विद्या धीरे धीरे उनके पास समाप तो जाती है तो तेज़ेश शरीर अनेकों काम करने वाला मल्टी डारेक्शनल फैक्टरी है ये बात हमको बहुत अच्छी तरह से समझनी चाहिए और इसके तेज़ेश शरीर के साथ में जो घटक है उन घटकों को भी समझना चाहिए और तेज़ेश शरीर जो है वो हमारा भेज़ विग्यान का भी काम करता है सर्वे गौनतु सुकिना, सर्वे संतु निरामया लोग के सब जिवों को सुक मिले, शान्ती मिले, आनंद मिले, प्रेम मिले और सुहाद मिले, और सभी अपनी अपनी तरक्की करके दीरे-दीरे सारे जो शाष्ष्ष्व को प्राप्त हो आगके परती मंगल बावना, शुक कामना ओम शान्तु एक ऐसा अंतराष्टिय ख्याती प्राप्त मानो जो गुरू प्रेणा से पिछले 20 वर्षों से वान प्रस्थ जीवन जीते हुए 24 घंटे मानोता की सेवा में सनलगन है एक ऐसा मानो जो अभी राष्ट्रिय अंतर राष्ट्रिय टीवी चैनलों पर 7500 एपिसोड के माध्यम से सनातन सत्य आत्म विज्ञान एवं पनुरुथान व्यवहार एवं निश्चय जगत के जीवनो प्योगी विश्यों पर हिर्दैस पर श्री प्रवचन कर चुका है उस मानो का नाम है महात्मा उपासक प्रोफेसर डॉक्टर सोहन राज तातेड प्रोफेसर तातेड दुवारा योग दर्शन शिक्षा विशयों पर रचित पिएशडी स्थर के 250 शोध गरंथ भारत के 100 प्रतिष्ठित विश्वविद्यालयों में शोधार्थी पढ़ रहे हैं तथा वे सभी शोध गरंथ वहां की सेंटरल लाइबरेरियों में उपलब्ध हैं महात्मा सुहन राज ने अभी तक हजारों स्कूलों कॉलेजों विश्वविद्यालयों एवं संस्थाओं में सेमिनार वर्क्शॉप कैम्प लगाकर लाखों विद्यार्थियों को चार हजार से अधिक समसामियक विश्यों पर आर्टिकल लिख कर ओनलाइन जनरल पत्रिकाओं वेबसाइट्स पर प्रकाशित किया जिसका उप्योग लाखों पाठक कर रहे हैं उपासक तातेड के 5000 से अधिक आज का सुविचार, आज का शुब संदेश, आज का मंगल भावना योग, आदी चिंतन वेबसाइट्स, ट्वीटर, ब्लॉगर, फेस्बुक, यूट्यूब, माध्यमों से लाखों लोग अपना जीवन निर्मान कर रहे हैं मानवता के मसीहा ऐसे महा मानव महत्मा सोहन राज तातेड के प्रोफाइल को अभी तक विश्व के 20 लाख दर्शक यूट्यूब पर, 12 लाख गूगल पर, एवं लाखों दर्शक, फेस्बुक, ब्लॉगर, ट्वीटर और इंस्टाग्राम पर देख चुके हैं कर दो कर दो कर दो